हलो फ्रेंड्स आईए आज हम मिलकर बनाते हैं इमली की खटी मीठी चटनी जिसको हम दही भले में चाट में आलू टिकी में या फिर पकड़ों के साथ भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए मैंने सबसे पहले ली है 200 ग्राम सीटलस इमली, दो छोटी लाइची जिसको मैंने पीस लिया है, आधा छोटा चमच लाल मिर्च, आधी छोटी चमच सौंच, सूखी अद्रक्ता पाउडर, 200 ग्राम शक्कर, एक चमच नमक, दो कप पानी, इसके लिए इमली को हम स 4 homeowners टक भिलोडेंगे, यह दे सके लिए मैंने सेगली तो 4 इद दे लिए 4 हंटे पहले Wichi एक पानी में पानी मैंने डाला हुआ है इसमें एक कप पानी और डाल देंगे फीट को ओन करेंगे साथ ही इसमें शक्कर डाल देंगे 200 ग्राम शक्कर इसमें मैं डाल रहे हूँ अगर आपके पास शक्कर नहीं है आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं या फिर चीनी भी डाल सकते हैं और साथ ही मैं इसमें चोटी लाइची डाल रहे हूँ और इसको 10 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे यह देखिए, यह मैंने 10 मिनट तक इमली को पका लिया है, इसको मैंने मीडियम आज पे पकाया है ताकि यह अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और थोड़ी गाड़ी हो जाए, अब हम हीट को बंद कर दूंगे और इस मिक्सचर को छान लेंगे यह देखिए, यह मैंने सारा मिक्सचर छान लिया है, यह देखिए, अब हम इसको फिर से हीट पे रखेंगे, धियान रखिए, हीट मीडियम होनी चाहिए, नहीं तो यह उबल जाएगी, और अब इसमें हम डालेंगे नमक, एक चमच नमक में डाल रहे हो, आधी चोटी चमच सुखी हुए अद्रक का पाउडर, साथ ही मैं इसमें एक छोटा चमच, ड्राई रोस्टेट जीरा पाउडर डाल रहे हूँ, और यह सारी चीजों को हम 5 मिनट तक थोड़ा गाड़ा होने तक और पका लेंगे, इन सारी चीजों को हम 5 मिनट तक और पकाएंगे, ताकि यह अपनी खटी मिठी चट्नी को पकौड़ों के साथ, दही भले, चाट के साथ या पिर अलू टिकल के साथ इंजोई करें, इसको मैंने थोड़ा गाड़ा किया है, क्योंकि गाड़ा करने से इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं, अगर आपने इमली को अच्छा से गाड़ा क दाल कर दो तीन महिने के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, तो अगली बार जब भी आप स्नैक्स बनाएं, उसके साथ इस चट्नी को एंजोई करें, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत पूलिये, थैंक्यू